हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। और आज हम लोग बात करने वाले हैं CITS को लेकर। जैसा कि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट के मन में ये डाउट रहता है कि जो CITS course करने के बाद कोई भी आप कोर्स करते हैं, चाहे जो भी शॉर्ट टर्म कोर्स हो या लॉन्ग टर्म कोर्स हो, तो आप सबसे पहले उसका स्कोप देखना चाहते हैं, स्कोप समझना चाहते हैं। तो इसी तरह का जो डाउट स्टूडेंट के मन में रहता है, जो लोग CITS course 2022 में करना चाहते हैं, उनके मन में सबसे पहले ये सवाल आता है कि CITS course करने का जो सबसे बड़ा फ़ायदा है, लाभ क्या है, वो क्या रहेगा। और दूसरा है कि जो CITS course करने के बाद सरकारी नौकरी हमको मिलेगी कि नहीं मिलेगी, ठीक है, उसी को मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश इस वीडियो में करने वाला हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूँ कि सबसे पहला काम आपको चैनल को Subscribe कर लेना है। अब आप कहेंगे भैया शुरू में ही चैनल को Subscribe करने के लिए बोल रहे हैं, इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जब CITS का फॉर्म आता है, मई जून में इसका फॉर्म आएगा इसका, तो बहुत कम समय आपको दिया जाता है, 10 से 15 दिन का समय आपको फॉर्म भरने के लिए दिया जाता है। तो बहुत लोगों को ये जानकारी ही नहीं हो पाती कि CITS का फॉर्म आया हुआ है, और बहुत से लोग जब फॉर्म भरने से वंचित रह जाते हैं। और जब आप फॉर्म नहीं भरेंगे, एंट्रेंस एग्जाम नहीं देंगे, तो आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अगर आपने चैनल को Subscribe किया रहेगा तो जो भी CITS से जुड़ी अपडेट है वो आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। तो जब भी इसका फॉर्म आएगा, कैसे भरना है, फॉर्म कौन-कौन से लोग भर सकते हैं, सारी कुछ अपडेट आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। तो इसलिए आप चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा। अब हम लोग बात करते हैं कि जो, अ, CITS course करने से हमको कुछ लाभ होगा कि नहीं सरकारी नौकरी में। तो यहाँ पर जो CITS करने वाले लोग हैं उनको हम लोग दो कैटेगरी में बांट सकते हैं। कौन सी कैटेगरी में? दो कैटेगरी में। पहला है ऐसे लोग जो ITI candidate हैं, ठीक है, जो क्या है ITI candidate हैं, जो ITI करने के बाद CITS course कर रहे हैं। और दूसरे कैंडिडेट हैं DIPLOMA और BTech candidate, जो DIPLOMA या BTech करने के बाद CITS का कोर्स करना चाहते हैं, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले ITI वालों को हम लोग थोड़ा समझते हैं, जल्दी जल्दी समझना है, कोई बहुत लॉन्ग वीडियो नहीं होने वाली है। ITI में क्या है भैया कि अब देखिए CITS course में आपको थियरी प्लस प्रैक्टिकल दोनों नॉलेज दी जाती है। 70% आपको वहाँ पे प्रैक्टिकल का वेटेज रहता है और 30% थियरी का वेटेज रहता है। अब देखिए जब आप ITI की भैया किसी भी सरकारी नौकरी की तैयारी करते हैं तो जो बहुत अच्छी जॉब्स हैं ITI level की, वहाँ पर आपसे रिटन एग्जाम के साथ साथ एक स्किल टेस्ट भी मांगा जाता है। जैसे एग्जांपल की बात करें तो आपसे बार्क में मांगा जाता है, इसरो में मांगा जाता है, ठीक है, DMRC में भी मांग लिया जाता है, यानी कि दिल्ली मेट्रो, LMRC में भी मांग लिया जाता है, लखनऊ मेट्रो में। अब मान लीजिए आपने थ्योरी बहुत पढ़ा है लेकिन आपको प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है, तो आप यहाँ पर जो स्किल टेस्ट होता है यहाँ पर क्या होते हैं, डिसक्वालीफाई हो जाते हैं, ठीक है। या आप बहुत ज़्यादा चिंतित होते हैं, जैसे बहुत से लोगों ने DMRC ISRO का रिटन एग्जाम निकाल लिया लेकिन अब स्किल टेस्ट के बारे में बिल्कुल जानकारी नहीं है, तो भैया स्किल टेस्ट में जो आप लोग थोड़ा बहुत प्रैक्टिकल करते हैं वही चीज़ें आपसे वहाँ पर कराई जाती हैं। सबसे बड़ा लाभ आपको यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। दूसरी चीज़ ये है बहुत से लोग करते हैं कि एक साल, बहुत से लोग कहते हैं कि एक साल का टाइम वेस्ट होता है CITS कोर्स, इससे अच्छा आप जो है गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर लीजिए। मैं आपसे कहता हूँ कि आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन करेंगे, मान लीजिए किसी कोचिंग में जाएंगे, बहुत से लोग कोचिंग में जाते हैं, या कोई ऑनलाइन कोर्स लेंगे, तो आप भैया कम से कम पाँच हज़ार रुपया तो उसको दोगे ही। कहीं भी आप चाहे कोचिंग में जाओ, चाहे कोई ऑनलाइन कोर्स परचेज करो, तो चार हज़ार से पाँच हज़ार रुपये आपको देने ही पड़ेंगे उस कोर्स को करने के लिए, प्रिपरेशन को करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या ये आपको प्रैक्टिकल कराएंगे, ठीक है, आप या किसी भी तरह का ये प्रैक्टिकल नॉलेज आपको दे पाएंगे? बिल्कुल नहीं। लेकिन अगर आप CITS कोर्स करते हैं, किसी N S T I college से करते हैं, तो वहाँ पे आपके, आपको थियरी प्लस प्रैक्टिकल दोनों कराया जाता है। और N S T I college की फ़ीस कितनी होती है, मैंने कई वीडियो में बताया हुआ है कि भैया चार हज़ार रुपये में अगर आप जनरल ओबीसी कैंडिडेट हैं तो चार हज़ार रुपये में आपका फीस प्लस हॉस्टल दोनों हो जाता है, ठीक है। हालांकि हॉस्टल मिलने का क्राइटेरिया रहता है, उसको मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। तो यहाँ पे चार हज़ार रुपये में आप थियरी भी पढ़ रहे हो, प्रैक्टिकल भी आपको करवाया जा रहा है, और साथ ही साथ आपको CITS का सर्टिफिकेट, जिसे हम लोग NCIC certificate भी कहते हैं, जो कि अभी यूपी की जो इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी आई हुई है उसमें अनिवार्य रूप से मांगा गया है। तो जितने लोगों के पास CITS का सर्टिफिकेट नहीं है वो इस इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी जो आई है उसमें नहीं पार्टिसिपेट कर पाएंगे। तो यहाँ पर चार हज़ार रुपये में आपको क्या मिल रहा है, theory plus practical plus NCIC यानी कि CITS का सर्टिफिकेट, जिससे आप अनुदेशक की भर्ती में भी एलिजिबल हो जाते हैं। साथ ही साथ जो आपको प्रैक्टिकल नॉलेज और थियरी का जो नॉलेज दिया रहा है, आप थियरी पढ़े तुरंत प्रैक्टिकल किया, तो उससे जो आपकी तैयारी हो रही है गवर्नमेंट जॉब की, जो आप यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये किसी कोचिंग में ऑनलाइन कोर्स में फीस दोगे, उससे अच्छी प्रिपरेशन आपकी यहाँ पे कराई जा रही है। अगर आप कभी भविष्य में स्किल टेस्ट भी देते हो तो आपकी अच्छी प्रिपरेशन यहाँ पे होती है, ठीक है। तो भाई अगर आप हमसे पूछोगे कोई कोर्स डायरेक्ट करके गवर्नमेंट जॉब मिलती है, नहीं। आपने ITI किया गवर्नमेंट जॉब मिली नहीं। DIPLOMA BTech आप करके बैठे हैं कोई गवर्नमेंट जॉब मिल रही है उस डिग्री के बेस पर नहीं मिल रही है, उसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन आप एक साल अगर कहीं और बैठ के गवर्नमेंट जॉब, इंस्ट्रक्टर की आप भर्ती को भूल जाओ, इंस्ट्रक्टर की भर्ती आए चाहे ना आए, लेकिन अगर आप यहाँ पे एक साल अच्छे से देते हो, यहाँ पे अच्छे से अध्ययन करते हो, तो आपकी गवर्नमेंट जॉब कहीं ना कहीं आसानी से जो है लग जाएगी, क्योंकि यहाँ इतनी अच्छी प्रिपरेशन आपकी थियरी और प्रैक्टिकल दोनों की हो जाएगी, ठीक है। जहाँ तक मुझे इस बात का अनुभव है। अगर आप N S T I college का वीडियोस वगैरह देखना चाहते हैं प्रैक्टिकल के, ठीक है, तो कुछ वीडियोस मैंने डाले हुए हैं अपने ब्लॉग चैनल पर, ठीक है। जैसे वर्कशॉप वगैरह में कौन-कौन सी मशीनें रखी हुई हैं, कितनी मशीनें रखी हुई हैं, ठीक है, तो वहाँ पे आप खुद ही देख लेंगे तो वहाँ पे आपको खुद ही पता चल जाएगा भैया अगर हमारा एडमिशन जो है इस कॉलेज में होता है तो वहाँ पे हमको अच्छा खासा प्रैक्टिकल देखने को मिलेगा, ठीक है। तो जो हमारा सेकंड चैनल है उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ से जाके आप जो N S T I college के वर्कशॉप के वीडियोज़ हैं, जो मशीन वगैरह वहाँ पे रखी हुई है, उसके वीडियोज़ आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं, ठीक है।
अब हम लोग बात करते हैं DIPLOMA और BTech वालों की। तो DIPLOMA और BTech वालों को CITS course करने से कोई अलग बेनिफिट यहाँ पे नहीं होने वाला है, यानी कि उनको सिर्फ एक ही ऑप्शन मिलेगा, वो भी सी आई जो इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी आएगी उसमें जो CITS course की अनिवार्यता होगी तो उसके तहत वो इंस्ट्रक्टर में बैठ पाएंगे। बाकी क्योंकि DIPLOMA और BTech का सिलेबस ITI से पूरी तरह भिन्न होता है, तो अगर DIPLOMA और BTech वाले हैं जैसे जेई वगैरह की तैयारी कर रहे हैं या DIPLOMA से रिलेटेड किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें आपको CITS course पढ़ने से या करने से कोई हेल्प नहीं मिलने वाली है। आपको सिर्फ एक ही हेल्प मिलेगी, वो इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी में आप एलिजिबल होंगे CITS course करने के बाद। लेकिन अब देखिए ITI वाले जब CITS course भले कर लें, लेकिन इंस्ट्रक्टर में पार्टिसिपेट करने के लिए इनके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, जबकि DIPLOMA वालों के पास दो साल का और BTech वालों के पास एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो अगर आपने भाई BTech किया है, BTech आपने चार साल ऑलरेडी किया, एक साल का CITS course कर लिया और एक साल का एक्सपीरियंस कहीं से ले लिया, तो आप आसानी से इंस्ट्रक्टर बनने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, यानी कि आपको समय कम देना पड़ेगा। और ITI वाले छात्रों को दुगना तिगुना फायदा है CITS course करने से, क्योंकि ITI का जो सिलेबस है और जो CITI का, CITS का सिलेबस है या CTI का सिलेबस है वो पूरी तरीके से सेम है। चाहे आप घर बैठ के सरकारी नौकरी की तैयारी करें, चाहे आप CITS course करते हुए सरकारी नौकरी की तैयारी करें, आपको मदद बहुत ज़्यादा मिलने वाली है। थ्योरी भी पढ़ेंगे, प्रैक्टिकल भी करेंगे, तो घर बैठने की अपेक्षा या किसी कोचिंग संस्थान से या ऑनलाइन क्लास करने से अपेक्षा आप जब CITS course करेंगे तो आपकी अच्छी तैयारी होगी और आप साथ ही साथ आपको CITS का सर्टिफिकेट मिलेगा। भविष्य में कभी, अ, जो, अ, इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी आई तो आप उसमें भी पार्टिसिपेट कर पाएंगे। ठीक है, तो जिन लोगों का ये डाउट था कि CITS course करने से सरकारी नौकरी मिलती है कि नहीं मिलती है, भाई मिलती है, आपको उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी। आप एक साल यहाँ पे अच्छे से दीजिए, अच्छे से अध्ययन कीजिए, इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी आए चाहे ना आए, कोई भी वैकेंसी आएगी तो आपकी अगर इतनी अच्छी तैयारी रहेगी थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल की, तो आप आसानी से उस एग्जाम को क्रैक कर लेंगे। और अगर कहीं पे स्किल टेस्ट भी होता है तो उसका भी आपको डर नहीं है, क्योंकि आपने ऑलरेडी प्रैक्टिकल किया हुआ है, उस टेस्ट को भी आप क्लियर कर लेंगे और आसानी से आपकी जॉब लग जाएगी। ठीक है, तो यही था CITS course. बाकी सारी अपडेट CITS से जुड़ी हुई आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। मैंने आपको पहले बता दिया, अगर आप, अ, किसी भी एन एस टी आई कॉलेज का कुछ मैंने डाले हुए हैं, वहाँ पे कैंपस देखना चाहते हैं, उसके वर्कशॉप देखना चाहते हैं कि कौन सी मशीन्स वहाँ पे रखी हुई हैं, तो सेकंड चैनल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहाँ से विजिट करके उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो बस इतना सा क्राइटेरिया था। बाकी जैसे ही फॉर्म आता है CITS Admission का 2022 का सारा प्रोसेस सब कुछ मैं आपको यहाँ पे डिटेल में बताऊंगा। तो चैनल को नहीं Subscribe किया तो चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।